आज सुबसादी कतलू हाजी सहार की वफात के साथ हुआ इत्मिरान रखें इत्मिरान रखें ये लगी तक्दीर है सब दूआ पढ़ें सब दूआ पढ़ें अल्लाहुमा जुरनी फी मुसीबती हादिही वखलुफ ली खैरं मिनहा अल्लाहुमा ला तहरिना अजरहु वला तफिना बादहु अल्लाहुमा जुर्ली फी मुसीबती हादिही वखलुफ ली खैरं मिनहा अल्लाहुमा ला तहरिना अजरहु वला तफिना बादहु और इस सानहे पर हम हदरत महम्मद صلی اللہ علیہ وسلم के इतिकाल फर्माने को सामने रखें तो ये जो है मुसीबत हल्की हो जाएगी अल्लाह की तरफ मतबज्य रहे फादिसा आप ने जिस जो रास्ता हमें बिखाया जो महनत दी और जिस महनत के लिए एहादिसाहाब نے सब कुछ करवान चिया अल्लाह हमें उनकी इतिवा की तौफिए गता फर्माए और इस महनत के लिए हमें सब कुछ लगाने की तौफिए चाल्छा sleeping हागी मitelš할 सबर से काम लें नमास पड़े और दौाओं में लगे और अल्ला के रजसे में निकलने की और इस मेहनत को जुहाजी साथ की आखरी बाते थे कि ये मेहनत हम इसको अपने जिन्दगी का मुकस्द बना कर रहे हैं सारे इंसानों पर शफ़कत ये हमारे दिल में हो और सारी इंसानियत हमारे सामने हो कि कैसे ये इन्सानियत अल्ला की चाहत कर आ जाए और जहन्नम से बच्च कर जन्नत में जाने वाली बन जाए अल्ला हरे कर ये फिकर बना दे तो सारे साथी नमाज, आमाल और दौा में लगे ये दौा अर्फ कर देता हूँ और तो इत्मिनान रखें, जि आए ल्ला की तकदीर से हुआ है, अनके फिराख और घमगीन है लेकिन ए अल्ला तेरी तकदीर पर हम रादिए माशा ल्ला हुआ काम जो अल्ला ने चाहा वो हुआ ये जो अल्ला नहीं चाहते वो हो नहीं सकता अज्वार आप अधरात को जदाया खेरा ताफ रहाएं मगर्ड की नमाज के बाद होगा नमाज जनादा मगर्ड के बाद होगी मैदान में जी हाँ जोहर के बाद मजमाँ वही तश्रीव ले जाएंगे मजमाँ मगर्ड के बाद नमाज जनादा मेदान में इन्शाओ अल्ला